नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है a one commerce classes के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, इंटरमीडिएट का रिजल्ट आ चुका है। तो हमारे a one commerce classes के जो सबसे फर्स्ट धुरंधर हैं, जो टॉपर हैं हमारे क्लास के, उनसे आपको आज मिलवाएंगे हम। आ, उनका जो रिज़ल्ट आया, उनका इतना अच्छा रिज़ल्ट कैसे आया, उनके ही जुबान से हम सुनाएंगे आपको। और काफ़ी हद तक वो मोटिवेट करेंगे छात्रों को, क्योंकि वो प्रेजेंट टाइम उनका अच्छा रिज़ल्ट आया, प्रेजेंट में है, उनका रिज़ल्ट अच्छा है, तो उनका कैसे पढ़ाई का स्ट्रेटजी क्या था, वो कैसे पढ़ते थे, आखिर में अंतिम क्षणों में उन्होंने कैसे पढ़ाई की, सभी बातों को वो लेकर आएंगे, आपको बताएंगे। देख रहे हैं मिठाई लेकर आए थे खिलाने के लिए, लेकिन हम बोले कि एक क्लिप्स बनाते हैं और बच्चों तक शेयर करेंगे ताकि आ, बच्चों का जो एक जो भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो सके। तो हो, मतलब हो सकता है कि इनसे आप लोगों को काफ़ी चीज़ सीखने को मिलेगा। तो चलिए आते हैं Raja Babu, है ना, देख रहे हैं Raja Babu नाम है इनका, और ये First Topper है हमारे यहाँ का। चार सौ चवालीस, फोर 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 मार्क्स आए इनको, चार सौ चवालीस मार्क्स आए और सभी में डी लगा हुआ है। सोचिए इतना अच्छा मार्क्स है। तो चलिए आप लोग को काफ़ी चीज़ सीखने को मिलेगा। आप मिलवाते हैं Raja Babu से। तो Raja Babu, ढेर आपका बहुत बहुत स्वागत है, खुश रहिए, खुश रहिए। आ, सबसे पहले हम आ, कुछ नहीं बोलेंगे, सबसे पहले Raja Babu को मिठाई खिलाएंगे, क्योंकि आ, मिठाई खिलाएंगे क्योंकि एक टीचर के लिए सबसे गर्व की बात होती है उनका स्टूडेंट जब अच्छा करता है। तो ये मेरे लिए खुशी की बात है कि एक स्टूडेंट मेरा इतना अच्छा किया हुआ, तो मेरे लिए सबसे गर्व की बात है। तो चलिए सबसे पहले ये मिठाई पूरा खा लेना है। तो राजा, आपका जो इतना अच्छा मार्क्स आया, तो वो मार्क्स कैसे आया, छात्रों तक बताइए कि कैसे शुरुआत से कैसे पढ़ा जाए, आ, कैसे रिज़ल्ट इतना टॉपर बनने, कैसे टॉपर बना जाए, तो बच्चों को बताइए ताकि बच्चे को कुछ सीखने को मिले आपसे।
सबसे पहले मैं धीरज सर का और अपने कोचिंग के जितने भी सहयोगी छात्र हैं उन सबों का हाँ बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। जैसा कि हम शुरू से ज़्यादा पढ़ाई पे फोकस नहीं करते थे, लेकिन अंतिम में आके बहुत ज़्यादा ही फोकस करने लगे, क्योंकि हमको ऐसा लग रहा था कि मेरा पढ़ाई बहुत ज़्यादा ही कम हो गया है। और क्या कहता है, अंतिम में आके बहुत मेहनत किए। जैसे कि पूरा जो सिलेबस होता है उसको पूरे सिलेबस को हम अच्छे से दो तीन बार कंप्लीट किए हैं। अकाउंट्स का, हिंदी का, इंग्लिश का। हिंदी इंग्लिश को हम लगभग लगभग मेरे अंदाजे से हम चार बार कंप्लीट किए हैं, और पोएम सबको तो हम पाँच से छः बार कंप्लीट किए हैं, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारा ऐसा टीचर है जो हिंदी इंग्लिश को बहुत अच्छे से पढ़ाता है। और बाकी accounts, B S T, entrepreneurship, economics तो हमारे धीरज सर हैं जो वो पढ़ाए थे। और धीरज सर तो बहुत सारा बहुत सारे सब्जेक्ट को अच्छे से मोटिवेट भी किए, बहुत अच्छे से पढ़ाए भी। और हिंदी इंग्लिश को तो हम बहुत ज़्यादा मेहनत किए, तो इसी कारण हिंदी इंग्लिश में ज़्यादा अच्छा मार्क्स भी आया है, अकाउंट्स में भी अच्छा मार्क्स आया है। अकाउंट्स में नाइन्टी मार्क्स आया है मेरा, हिंदी में नाइन्टी वन है, इंग्लिश में एटी सिक्स है। तो यानी कि हर एक सब्जेक्ट पे बहुत ज़्यादा ताबड़तोड़ मेहनत किए हैं।
तो हमको ऐसा लगता है कि आप लोगों को भी हर एक सब्जेक्ट पे बराबर मेहनत करना चाहिए। अगर आप एक सब्जेक्ट पे एक एग्जांपल लेते हैं, अकाउंट्स पे ज़्यादा मेहनत कीजिएगा तो आपका आगे वाला जो अदर सब्जेक्ट रहेगा उसमें कम मार्क्स आ जाएगा, तो आपका एवरेज मार्क्स नहीं आ पाएगा अच्छे से। अगर आपको अच्छा मार्क्स लाना है, जैसे कि मेरा अच्छा मार्क्स आया है, अगर आपको अच्छा मार्क्स लाना है तो आपको हर एक सब्जेक्ट पे इक्वली ध्यान देना पड़ेगा। ये नहीं कि एक सब्जेक्ट पे अच्छे से ध्यान एक सब्जेक्ट पे अच्छे से ध्यान दे रहे हैं, दूसरे सब्जेक्ट पे अच्छे से ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो ऐसे में आपका एवरेज मार्क्स अच्छा नहीं आ पाएगा। आप पास हो जाइएगा लेकिन आपका मार्क्स अच्छा नहीं आ पाएगा। तो इसके लिए आपको हर एक सब्जेक्ट पे इक्वली ध्यान देना चाहिए। तो इतना ही बोलेंगे हम, ज़्यादा नहीं बोलना चाहेंगे, क्योंकि आप लोग खुद ही एक तरह से हमको लगता है आप लोग मॉडर्न ज़माने के बच्चे लोग हो, तो हमको ऐसा लगता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा ही हमसे ही टैलेंटेड हो। आप लोग बहुत ज़्यादा ही सोशल मीडिया के बारे में जानते हो, वहाँ से भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। बाकी सब फ़ोन का आप मिसयूज़ भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा यूज़ भी है फ़ोन का। बहुत अच्छा यूज़ करिएगा तो आपका रिज़ल्ट अच्छा होगा, अगर मिसयूज़ करिएगा तो आप जानते ही हैं रिज़ल्ट ख़राब हो जाएगा। तो यही कहेंगे कि आप लोग फ़ोन का अच्छा से यूज़ करके पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस कीजिए। ठीक है, थैंक यू सो मच.
जैसा कि राजा ने बताया कि फ़ोन फ़ोन एक बहुत सच में फ़ोन एक बहुत अच्छा साधन है जिससे आपका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा हो सकता है। जैसा कि मैं भी अभी लगातार यूट्यूब पर लाइव क्लास दे रहा हूँ, तो बहुत सारे बच्चे क्लास के देखते भी हैं, बहुत सारे बच्चे नहीं भी देखते हैं। तो यही कहना चाहूँगा कि फ़ोन का जो यूज़ करते हैं आप, काफ़ी अच्छा ये बात कहें बच्चों के लिए कि फ़ोन फ़ोन का मिसयूज नहीं कीजिए। फ़ोन अगर मिला है घर से तो फ़ोन का यूज़ कीजिए। बहुत सारे बच्चों को फ़ोन नहीं मिलता है, तो आपको अगर मिला है फ़ोन तो आप अच्छे से उसका यूज़ कीजिए, आप अच्छे से आप अच्छा रिजल्ट ला सकते हैं काफ़ी हद तक। अच्छा राजा, एक क्वेश्चन और भी है आपसे कि लास्ट टाइम में, अंतिम क्षण में बच्चों को काफ़ी डर लगता है कि आ, कैसे पढ़े, क्या पढ़े, नहीं पढ़े, है ना, इस तरह का डर काफ़ी रहता है। तो इस तरह के डर को बच्चों को हटाने के लिए आ, इसमें थोड़ा सा कुछ बताइए कि बच्चों लोग को कैसे डर हटाए उस टाइम में और कैसे पढ़ाई करे लास्ट अंतिम क्षण में, है ना, उस चीज़ों को।
जैसा कि आप लोगों को पता है कि लास्ट टाइम में बच्चे लोग पैनिक हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट पढ़े, कौन सा सब्जेक्ट नहीं पढ़े। तो हमको ऐसा लगता है कि कोई ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप एक साल पूरे पढ़े हुए हैं तो आपको लास्ट टाइम लास्ट टाइम में ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं। रिवीजन करते रहिए, प्रैक्टिस कीजिए, सेट कीजिए, मॉडल पेपर मारिए, यानी कि मॉडल पेपर का प्रैक्टिस कीजिए। आप जितना प्रैक्टिस कीजिएगा, यानी सेट प्रैक्टिस जितना कीजिएगा, आपका क्या कहता है रिज़ल्ट जो है उतना ज़्यादा बेटर होगा। अगर आप सेट प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो हमको नहीं लगता है रिज़ल्ट आपका बेटर होगा। सेट प्रैक्टिस यानी कि हमको लगता है बहुत ज़्यादा आपका रिज़ल्ट स्ट्रॉन्ग कर सकता है। तो हमको ऐसा लगता है कि अंतिम टाइम में आपको ज़्यादा पैनिक नहीं होना है। जो पहले का आप सिलेबस कवर कर चुके हैं उसको एक दो बार तीन बार जितना हो सके आपसे आप सिलेबस को पूरा कवर कर लीजिए। उसके बाद आपसे जितना हो रहा है सेट प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चन आंसर कीजिए, क्वेश्चन बैंक कीजिए। कम से कम आप पाँच से दस साल का पिछला क्वेश्चन बैंक को कंप्लीट कर लीजिए, जिससे आपका जो आगे वाला जो क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा वो आपको समझ में आ पाएगा। ठीक है।
जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, राजा बोले कि लास्ट टाइम पैनिक आपको नहीं होना है। राजा का स्ट्रेटजी था ये, पैनिक नहीं होना है ना। और लास्ट टाइम आराम से टेस्ट सीरीज, सेट प्रैक्टिस पे ज़्यादा ध्यान दिए हैं ये, है ना। तो मैंने, मैं भी ऐसे हमेशा बोलता रहता हूँ, test series that means set practice last time अंतिम क्षण में किसी भी कंपटीशन एग्जाम के लिए या ट्वेल्थ के एग्जाम के लिए कोई भी एग्जाम दीजिएगा, आपको टेस्ट देना पड़ेगा, सेट प्रैक्टिस करनी होगी, तभी आपका रिजल्ट बेहतर हो सकता है। ये बहुत ही अच्छी बात इन्होंने कही है, ठीक है। तो आप लोग भी अंतिम क्षण में आपको टेंशन नहीं लेना है और एकदम आराम से सेट प्रैक्टिस कीजिए। सेट प्रैक्टिस करके जो भी प्रॉब्लम आ रहा है सेट में, और उसको फिर बैठ करके दो तीन घंटा जो भी समय लग कर उसको सोल्यूशन कीजिए अच्छे से, क्या प्रॉब्लम हो रही है। फिर दूसरा सेट बनाइए, फिर दूसरा सेट में भी जैसा प्रॉब्लम आ रहा है, तो धीरे धीरे करके आपका मार्क्स इंक्रीज होगा। शायद आई थिंक आपका भी ऐसा ही हुआ होगा।
Yes sir.
आ, तो अच्छा राजा, एक क्वेश्चन और भी था कि बच्चे क्लास करते हैं, बच्चे क्लास करते हैं, रेगुलर क्लास आते हैं बच्चे, क्लास करने के बाद जैसे आप घर जाते थे तो घर पे क्या था स्ट्रेटजी कि जैसे क्लास करिए, आज क्लास करके गए घर, तो फिर उसके बाद क्या करते थे?
Yes
जैसे जैसे आपका इंग्लिश का क्लास होता था, हिंदी का क्लास होता था, अकाउंट्स का क्लास होता था, बिजनेस स्टडी का क्लास होता था, तो फिर आप घर जाते थे तो फिर क्या करते थे?
जैसे कि सर अगर कोई भी क्लास अकाउंट्स का एग्जांपल लेते हैं कि अकाउंट्स का मेरा आज क्लास हुआ, ठीक है, अकाउंट्स का क्लास हुआ, जो हमको अकाउंट्स में पढ़े हैं और जो हमको क्लास में होमवर्क मिला, वो होमवर्क को पूरी तरीका पूरी तरीके से कंप्लीट करना है। अगर ज़्यादा हो रहा है तो उससे रिलेटेड आप एग्जांपल बना लीजिए, उससे रिलेटेड आप गूगल से क्वेश्चन सर्च करके बना लीजिए। यानी कि जो कोचिंग में पढ़ाया जा रहा है उस पर ताबड़तोड़ आपको प्रैक्टिस करना है। अगर सर कोचिंग में पाँच से दस क्वेश्चन बताएँ तो उससे रिलेटेड और आपको दस क्वेश्चन बना लेना है घर में। प्रैक्टिकल क्वेश्चन एग्जांपल में लेते हैं क्या आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन बना बताया गया कोचिंग में, आपका जो बुक में एग्जाम्पल दिया रहता है पीछे में, तो एग्जाम्पल को आपको बना लेना चाहिए, क्योंकि एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा मदद करता है आपके रिजल्ट को इन्हेंस करने में।
काफ़ी अच्छी बात कही राजा ने। एक टॉपर की जो कहानी है, टॉपर की कहानी कुछ अलग ही होती है, कुछ अलग स्ट्रेटजी से वो पढ़ते हैं। देखिएगा, अगर आप नॉर्मल पढ़ाई करते हैं, नॉर्मल तरीके से पढ़ते हैं, तो आप टॉपर नहीं कहलाइएगा। टॉपर का कुछ अलग ही रूल होता है, कुछ अलग ही उसका हर, हर चीज़ एक्टिविटी होता है। जैसा कि इन्होंने बताया कि क्लास करने के बाद घर जाते हैं, बहुत सारे बच्चे जाने के बाद कॉपी को बंद कर देते हैं, उसको छूते भी नहीं हैं। लेकिन अभी का जो टॉपर बनना अगर है तो इनका कहना है कि आपको रिसर्च करके पढ़ना होगा। अगर आप रिसर्च नहीं करके पढ़ते हैं तो आप टॉपर नहीं कहलाइएगा। बस सर के भरोसे नहीं बैठना है, आपको खुद से भी मेहनत करनी होगी। जैसे मैं सभी को अच्छा पढ़ाता हूँ, सभी को जनरली पढ़ाता हूँ, और सभी का अपना अपना मेहनत होता है वो टॉप करने का। जैसे इनका जो टॉप करने का जो श्रेय है इनका खुद है, ये खुद टॉप अच्छे से किए क्योंकि ये खुद मेहनत ज़्यादा किए हैं। जैसा कि इन्होंने बताया कि गूगल से सर्च करते थे क्वेश्चन को, उसके बाद एग्जाम्पल बनाते थे, है ना, एग्जाम्पल फिर प्रॉब्लम आती थी हमसे भी आके पूछते थे, है ना। तो यही बात है कि इनका जो स्ट्रेटजी है ये काफ़ी अच्छा है, आप लोग भी इसको अपना सकते हैं कि रिसर्च करके पढ़िए किसी भी टॉपिक पे, ताकि आपका रिजल्ट काफ़ी बेहतर हो, आप टॉपर बन सकते हैं। अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो आपको रिसर्च करके पढ़ना होगा, ऐसा राजा का कहना है।
ठीक है, क्या राजा सही है?
Yes sir.
चलिए ठीक है। आपका जो एक लास्ट क्वेश्चन है आपसे बस, कि आपका जो ये इतना अच्छा मार्क्स आया है, इसका जो श्रेय जाता है आप किसको देना चाहिएगा?
Yes sir.
ठीक है, सबसे पहला श्रेय किसको जाता है आपका ये?
जैसा कि ये रिज़ल्ट जो है सर्वप्रथम तो मेरे सर को जाता है, क्योंकि अगर सर सिलेबस को अच्छे ढंग से पढ़ाते नहीं तो ऐसा रिज़ल्ट नहीं आ पाता। और दूसरा श्रेय तो मेरे माता पिता को जाता है जो हमको इतना दूर तक पहुंचा पाए हैं, यानी कि हर तरह से फाइनेंशियली, फिज़िकली, हर तरीके से जो मम्मी पापा मदद करते हैं। दूसरा श्रेय तो माता पिता को जाता है। और तीसरा श्रेय हमको लगता है मेरे दोस्तों को जाता है कि वो लोग भी बहुत चीज़ों में मेरे मदद किए हैं, जैसे पढ़ाई में हो गया और बाकी अदर चीज़ों में। तो ऐसा लगता है कि हर चीज़ों से सर का भी है, मम्मी पापा का भी है, दोस्तों का भी है, तो यही तीनों का मेरा श्रेय जाता है।
ठीक है, सबसे पहला श्रेय मैं देना चाहूँगा इनके मम्मी पापा को। ठीक है, हम तो हैं ही, हम तो हैं ही, हम जहाँ पे भी, लेकिन इनका जो परिवार का माहौल है बहुत ही अच्छा है। मैं जहाँ तक जानता हूँ काफ़ी हद तक सभी पढ़ाई में जुड़े हुए रहते हैं, एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं पढ़ाई के लिए। तो इनके घर का माहौल अच्छा है, पढ़ाई का एक अच्छा माहौल है, जिस वजह से इनका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा हुआ है। क्योंकि टीचर एक, ठीक है, टीचर मोटिवेट करता है, टीचर एक अच्छा पढ़ाता है, लेकिन बच्चे बच्चे के जो घर का माहौल है वो अच्छा होना चाहिए। घर का माहौल अच्छा होता है तब रिज़ल्ट अच्छा होता है, ताकि घर में अच्छे से पढ़ाई करेंगे, जितना स्टडी घर में अच्छे से कर सकते हैं उतना स्टडी और कहीं नहीं कर सकते। उनका स्टडी बहुत अच्छा रहा है। अच्छा, सुनने में आया कि लास्ट टाइम में आपने कुछ महीनों तक के लिए लाइब्रेरी भी ज्वाइन किया था, तो बच्चों को ये बताइए कि लाइब्रेरी ज्वाइन करने से कुछ फ़ायदा होगा या नहीं होगा बच्चों को, कुछ इन पे कुछ बता सकते हैं तो बता दीजिए।
जैसे कि लाइब्रेरी हमको लगता है क्या पढ़ाई करने का सबसे बेस्ट तरीका है, क्योंकि घर में थोड़ा बहुत डिस्ट्रैक्शन हो ही जाता है। मम्मी बोल देगी थोड़ा सा दुकान चले जाओ, पापा बोल देंगे थोड़ा सा खेत चले जाओ, ऐसा होता है। रोज़ नहीं होता है लेकिन कभी कभी होता है। तो उससे थोड़ा सा आपको ना आज हो गया तो आपको मन करेगा फिर कल पढ़ने का नहीं। जैसे आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर लेते, कम से कम हमको ऐसा लगता है कि आप लोगों को आठ घंटा का लाइब्रेरी ज़रूर ज्वाइन कर लेना चाहिए। अगर आप लाइब्रेरी ज्वाइन करते तो वहाँ पे कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट, दस मिनट या एक घंटा आपका वेस्ट होगा, उससे ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा। तो आप सात घंटा पर डे पढ़ते हैं तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा आपके लिए। तो हमको लगता है कि लाइब्रेरी आप लोगों के लिए बेस्ट वे है जो आपका अपना रिजल्ट को एक तरह से बहुत अलग वे में लेके जाएगा। तो आप लोग लाइब्रेरी को ज्वाइन कर सकते हैं एक तरह से।
तो लाइब्रेरी भी ज्वाइन किए थे ये, जैसा कि मुझे पता था, है ना, मेरे से पूछे भी थे सर मैं लाइब्रेरी ज्वाइन कर रहा हूँ, तो मैं बिल्कुल कहा था कि बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिए, और काफ़ी हद तक फ़ायदा भी हुआ था। ये सुबह में इनका मैं थोड़ा सा एक बात बता देता हूँ, इनका घर बारह पंद्रह किलोमीटर दूर है, बारह पंद्रह किलोमीटर, बारह पंद्रह किलोमीटर दूर है।
Yes sir.
पानी हो, बरसात हो, आंधी हो, तूफान हो, मेरा समय था सुबह में आठ बजे क्लास की, ये ऑन टाइम आठ बजे में पाँच मिनट लेट रहता था तो ये क्लास आ जाते थे, है ना। और ये साइकिल से आते थे, डेली आते थे, डेली जाते थे, डेली सुबह में आते थे और डेली शाम में जाते थे ये घर। नाश्ता लेकर आते थे घर से, टिफ़िन लेकर आते थे, लाइब्रेरी में ही खाना खा लेते थे बैठ करके अच्छे से। नहीं तो एक हमारे क्लास के बगल में एक जगह है जहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं, बैठकर वहाँ पे नाश्ता वगैरह करते हैं या बैठ के पढ़ते भी हैं। वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट वहाँ पे बैठ के ये पढ़ते भी थे कभी-कभी और नाश्ता भी कर लेते थे। देखिएगा, कोई ऐसे आ, उस मुकाम पे नहीं जाता है, है ना, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, उसके पीछे कितना मेहनत होता है वही जानता है। वो लोग समझते हैं कि रिज़ल्ट 444 नंबर आ गया है ना, लेकिन उसके पीछे कितना मेहनत है उस मेहनत को किसी ने नहीं देखता है, कोई नहीं देखता है। तो आप लोगों को दे, आप लोग देख पाएंगे कि राजा का जो आ, मतलब कि आ, मतलब जो राजा जो जिसका उन, उनका जो मेहनत है, 10-15 किलोमीटर डेली साइकिल से आना, तीन सौ पैंसठ दिन, that means दो साल, तीन सौ पैंसठ गुना दो कर लीजिए, इन्होंने पूरा क्लास रेगुलर किया है। और साथ ही साथ 15 किलोमीटर डेली साइकिल से आना, डेली जाना और सुबह आना और शाम में जाना, ये काफ़ी बहुत मेहनत का काम है, सभी लोग नहीं कर पाते हैं ये, है ना। हालांकि बिहार टॉप से थोड़ा सा चूके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आगे मेहनत करेंगे, आगे की भी पढ़ाई इनकी बहुत बेहतरीन होगी और बहुत जल्द ये एक सक्सेसफुल पर्सन बनकर आएंगे आप लोगों के बीच। फिर से हम लेकर आएंगे राजा को, बहुत जल्द ही आएंगे जब ये कुछ अच्छा प्रिपरेशन करेंगे अभी, है ना, हम स्टार्ट करवाएंगे इनको प्रिपरेशन और काफ़ी बहुत अच्छा रिजल्ट लेकर फिर से आएंगे आप लोग के बीच और आप लोग को मोटिवेट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप राजा, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद इतना समय आपको देने के लिए। और आप सभी व्यूअर्स को एक गुजारिश करेंगे, एक रिक्वेस्ट करेंगे, आप लोग कमेंट के माध्यम से बताएं आप लोग को इंटरव्यू कैसा लगा, है ना। अगर इंटरव्यू अच्छा लगा है तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बहुत सारे छात्रों तक ये इंटरव्यू पहुंचे और उनको मोटिवेशन का एक केंद्र बने। ठीक है, thank you so much. जय हिंद, जय भारत। इसी तरह हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए रहें।